नवस्कार बहुत स्वागत है आपका विहारी नूज में मेरतन सेन भारती अज हम बात करेंगे गंगापत के बारे में राजधानी पटना की बिक्सित करने को लेकर नए नए योजनाओं के सुरुआत की जा रही है जिससे की राजधानी पटना को खुबसूरत बनाया जा सके राजधानी पटना में जाम की समस्या आम है इसको लेकर सहर के अंदर में कई फलायो भर बनाया गया है ताकि आम लोगों को जाम से निजात मिल सके ऐसे में अगर आप राजधानी पटनक के एक छोर से दुसरे छोर तक बिना सहर में गए जाना चाहते हैं तो इसके लिए भी एक बहतरीन विवस्था की गई है बता दें की गंगा नदी के किनारे दिग्गा से दिदार गंस तक गंगा पत्थ परियोजना का लगवा काम पूरा हो गया है मीडिया में चल रही खबरों की माने तो दिसंबर 2022 तक यह कार्ज लगवा पूरा हो जाएगा मिडिया में चल रही खबरों के माने तो दिग्गा के दिदारगंज तक 20.50 किलोमीटर लंबी इस परियोजना की एस्टिमेट एरासी 3390 करोड की है बतातें कि इसके तहत एंसी नह इंसुचूट के पास से गाई घाट, कंगन भाट होते हुए पटना घाट और धरमसाला घाट कि पुराने नेस्नल हाईवे दिदारगंज तक यह एलिवेटे डोड 11.70 किलोमीटर तक जाएगी ऐसे में यह कहा जा रहा है कि इस गंगा पत्थ पर बन जाने के बासे राजधानी में एक छोर से दूसरे छोर्यानी के पूरप से पक्चिम की और असोक राजपत पर बाहनो क्रिष्णा घाट, गाई घाट, कंगन घाट, पतना घाट और दिदारगंज के पुराने नेस्तीस के साथ इसको जोर दिया जाएगा तो आएए अब जान लेते हैं गंगा पत्थ मेगा परजुक्त के बारे में इस मेगा परजेट के पहले पेज के तहत दिग्गा से एन सि चूट से PMCH की बीच में कार चल रहा है, बताया जा रहा है कि यह आकरी दौर में है, इसकी दूरी जो है 25.5 किलो मीटर की है, कहा तो यह भी जा रहा है कि जून 2022 तक इसका कार पूरा कर लिए जाएगा, इसी तरह से तीसरे फेच के अगर हम बात कर लें तो PMCH से लेकर नजा नसुरुदिन घार तक का कार जारी है, और इसकी कुल लंबाई 25.5 किलो मीटर की है, जिवकि इसका कार मार्च 2030 में समाप्त होने की बात कही गई है, इसी तरह से मेगा प्रोजेक्ट का पाचवा केज जो है, धरमसाला घार से दिदार गंज तक का होगा, इसकी कुल 25 किलो मीटर की है, और इस मेगा प्रोजेक्ट का काम जो है, मार्च 2030 तक समाप्त होने की बात कही गई है, इसी तरह से इसी मेगा प्रोजेक्ट के अगर हम आखरी चरण की बात कहलें, तो यह जो है नसुरुदिन गंज घार से नेशनल हाइवे 30 तक किले जाएगी और इसकी कुल लंबाई जो है, तीन किलो मीटर की है, और यह प्रोजेक्ट पर कार्ज मार्च 2014 तक पूरा होने की बात जो है, वो कही गई है, तो ऐसे में कई ऐसे घाट है, गन्जा पात्त वे की, तो कुछ यानि कि तीन ऐसे प्रोजेक्ट हैं, जिसमें कि दिसमबर 2022 तक पूरे होन पूरव से पक्षिम जाना चाते हैं या पक्षिम से पूरा वाना चाते हैं वो जो है इस पत को पकड़ कर सीधा असानि से सहर में गिद भी ना गए आप बाहर बाहर ही पटना सहर को पार कर सकते हैं बिहार और बिहार से जड़ूए और बेसे इंग कबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे दे जय जाज़त धन्यवाद